नाकपूर हलचल में आपका स्वागत है तो आईए नजर डालते हैं नाकपूर की विविध हलचल पर नाकपूर महानगर पालिका आज से पूरे शहर में अतिक्रमन के खिलाफ कड़ी कारवाई करेगा मनपा आयुक्त एवं प्रशासक राधाकृष्णन भी ने सभी जोन के सहायक आयुक्तों की विशेश बैठक बुला कर इस बारे में निर्देश दिये है मनपा मुख्याले के बैठक कक्ष में आयोजित इस विशेश बैठक में मनपा आयुक्त एवं प्रशासक राधाकृष्णन वी अपर आयुक डौक्टर राम जोशी उपायुक्त डौक्टर गजेंद्र महले सहायक आयुक्त अशोक पाटिल प्रकाश्वराडे विजय हुमने गनेश राठोर, हरीश राउत, गनश्याम पंधरे, सहायक आयुक्त किरन बागडे, उद्यान अधिक्षक अमोल चौरपगार, बाजार अधिक्षक श्रिकांत वैद्य उपस्तित थे। पुलिस प्रशासन और NDS दस्ते के सहयोग से अतिक्रमन हटाये जाएगा, शहर में फुटपात और सडकों को साफ करने के लिए विशेश कारवाई की जाएगी, विशेश रूप से मनपा अतिक्रमन अभ्यान के दोरान जब सभी सामगरी को 30 दिनों तक अपनी हिरासक में र एवं उपायुक्त डॉक्तर गजेंद्र महले ने तीनों जोन के स्वास्तन रिक्षकों को कारण बताओ नोटिस जारी किया, साथी बिना अनुमतिव बिना पुर्वसुचना के अवकाश पर रहने वाले तीनों जोन में कुल 65 सफाई कर्मियों का एक दिन का वेतन काटा गय उपायुक्त एवं ठोस अपशिष्ट प्रबंदन विभाग के निदेशक डॉक्तर गजेंद्र महले ने सोमवार को लकडगंज जोन शनिवार को गांधिबाग अंचल और शुक्रवार को लक्षमिनगर जोन के कार्यालयों का ओचक निरिक्षन किया, लकडगंज जोन के व वाड़ 22 में 149 सफाई कर्मचारियों में से 81 उपस्थित पाए गए और 27 बिना अनुमति के अनुपस्थित पाए गए लक्षमिनगर जोन के वाड़ 37 में उपस्थिती पत्रक पर कूल 92 सफाई कर्मचारियों में से 79 उपस्थित पाए गए और 10 बिना अनुमति के अनुपस जाले शाखार रनाला में मातेश्वरी जगदंबा सरस्वती के 57 वे स्मृती दिवस पर खेल जगत में बहतरीन प्रदर्शन कर गोल्ड मिडल प्राप्त करने वाली इशिता राकेश फेंडर को ब्रह्मकुमारी प्रेमलता दीदी और अन्य भेहनों ने कुश्पगुच और स् प्रेमलता दीदी ने कहा कि मम्मा शालीनता गंभिरता प्रेम और वात्सिल की प्रतिमूर्थी थी मम्मा विद्याले की प्रथम प्रशासी का थी जिनोंने काफी कुशलता पुरवक संस्था की स्थापना और उसके संचालन में अपना सहयोग दिया उन्होंने अपने जीवन में हमेशा कर्मों पर बहुत ध्यान रखा। इसके पश्चाच सेवा केंद्र में मम्मा को श्रधान चली अर्पित की गए। भोजन स्विकार करके किया। वसीम लाला ने लिखित पत्र दे कर शिकायत दर्च करने तथा उसके खिलाव कड़ी कारवाई करने की मांगी है। पुलिस निरिक्षक पाटिल ने इस मामले में कारवाई करने का अश्वासन दिया है। दर्बार परिसर में गैर मुनासिब कारेकरम का अईजन करने की अनुमती नहीं मिलती। जमाल सिद्धी की ने सारे नियमों की धज्जिया उड़ा कर अपने साथियों के साथ योग दिवस मनाया है। दर्बार परिसर में योग कारेकरम करने से जनता में आक्रोश है। प्रतिनिदी मंडल में राकंपा मध्यनाकपूर के अध्यक्ष दिजवान अंसारी ओटो संगठन के अध्यक्ष अब्दूल शाहिद, महासचिव मुंताश शेक, कनीजा शेक मुहमद, आसिप उपाध्यक्ष, बुरुजबाल सिंग सहनी, निसार अली आदी का समाविश था जल ही जीवन है, पर जब जल ही दूशित हो जाए, तो जीवन का क्या होगा, ऐसा ही कुछ खापर केड़ा क्षेतर में हो रहा है, क्षेतर में दूशित जल के आपूर्ती हो रही है, ग्रामिणों की शिकायत है कि पानी दूशित है और उससे दुरगंदारी है, जिससे क्षेतर में पीलिया जैसी बिमारिया तेजी से फैनने की आशंका है, इसी के चलते क्षेतर के नीजी अस्पतालों में पेट समंदित बिमारियों से पीडित मरीजों की संख्या दिन बढ़ती जा रही है, नागरिकों की और से ग्राम पंचायत को बार बार शिकायत करने के बावजुद ग्राम पंचायत प्रशासन इस समस्या को नजदन्दास कर रही है, इसके चलते स्थिती और भी गंबिर हो गई है, इस संदर में चिचोली वाड एक और वाड दो के जै पिंजारे और पवन मतकटे ने अपने घर के नल्ग से आ रहे दुशित पानी का सैंपल और पानी की जांच कर दुशित जलापूर्ती की समस्या का कोई समाधान किया जाए, यह मांग ग्राम पंचायत चिचोली के अधिकारियों और जनप्रती निधियों के समक्ष रखी उत्तर नाकपूर ब्लोग 15 प्रभाग 4 कामना नगर, बेले नगर, ओमसाय नगर, गुल्षन नगर, बालाजी नगर, वांजरी, पिली नदी, वंदेवी नगर, यशोधरा नगर, वाचपई नगर में पालक मंत्री के निधी से किये गए कारियों का राज्य के उर्जा मंत् एवं नाकपूर जिले के पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत ने निरिक्षन किया। वाचपई नगर में में रोड से मुस्तुफा रजा चौक तक सिमेंट रोड कलन स्कूल से शायदा खान के घर के सामने से मस्जिद महबुत अश्रफी तक डामरी करणकर रोड बनाना एवं पोल सही 30 स्ट्रीट लाइट लगाने का कारिय शुरू है। खोपड ने आरोप लगाया है कि शिवसेना के कार्यकरता राज्यभर में सडकों पर उतर कर गुंडा गर्दी कर रहे है। वे शिवसेना विदायकों के कार्या लयों में ही तोड़ फोड कर रहे है और सीएम ठाकरे कानून व्यवस्था सम्हालने में असफल हो गए है। उन्होंने शिवसेना प्रवक्ता संजर राउत पर राज्य में दंगा भड़काने वाली स्थिति निर्मान करने का आरूप लगाते हुए उन पर राज्यत्रोह का मामला दर्श करने की मांग भी की है। उन्होंने कहा कि राउत विधायकों कोई जिंदा लाज बताते हुए उनके मुंबई में पोस्ट मॉटम होने जैसे निंदनिय वक्तव्यत दे कर आग में घी डालने का काम कर रहे है। जिनके हाथ में राज्यकी कानून विवस्ता है वही दंगा भड़काने का प्रयास कर रहे है। उन पर मामला दर्श कर ततकाल गिरफतार करना चाहिए। रुपे का सामान जब्द किया गया है। इसके अलावा मुंबई शराब बंदी अधिनियम के अंतरगत एक मामले में तीन आरुपियों को गिरफतार किया गया और उनसे सवालाक रुपे का सामान जब्द किया गया है। जिले में कुल 497 लोगों की जांच की गई। इसमें 37 संक्रमी पाए गए। इनमें सबसे अधिक सिटी में 32 और ग्रामिन में 5 लोगों का समाविश रहा। फिलहाल साथ मरीज अस्पतालों में भरती है। इनमें मेडिकल में 3, वोखार्ट और मेडिटरिना में 2-2 मरीजों का समाविश है। जिले में एक्टिव केस 392 है। हालाकि इस बार गंबिर होने वालों की संख्या कम है लेकिन संक्रमंट किसी भी वक्त बढ़ सकता है। यही वज़य है कि सावधारी बेहत जरूरी है। डॉक्टरों का कहना है कि बारिश के दिनों में संक्रमंट तेजी से फेलता है। मामु के अजनी रेलवेस्टेशन पर यूवक कॉंग्रेस निता बंटी शिलके के नेतरत्व में कार्यकरताओं ने अजनी रेलवेस्टेशन पर रेल रो को अंदुलन किया। इस दोरान आकरमक यूवक कॉंग्रेस कार्यकरताओं ने गोंदिया जाने वाली ट्रेंग को करीब उग्रप्रदर्शन कर सरकार का ध्यान देश के महत्व पुरुनमुद्धों की और आकरशित करते रहेंगे। देश्वर ठाकरे, युवराज वैद्य, अल्प संख्याक अध्यक्ष इर्शाद अली की प्रमुक उपस्थिती में आंदोलन किया गया। पश्चिमनागपूर के और आंद सिटी चोक में शहर अध्यक्ष इविकास ठाकरे के नित्रत्व में ब्लॉक अध्यक्ष रजत देश्मु, पंकच थोरार, पंकच निगोड, रीनाच अवान की प्रमुक उपस्थिती में विरोत प्रदर्शन हुआ। पश्चिमनागपूर में काटोल रोड, सिगनल चोक में शहर अध्यक्ष इविकास ठाकरे के नित्रत्व में ब्लॉक अध्यक्ष राजकुमार कमनानी, देवेंद्र रोटेले, प्रमोज सिंध ठाकूर, करूना घरडे, सुकेशनी ठाकूर, राजेश परते की, संजय भिलक अरुन डवरे, सरस्वती सलामे, पद्मा उईके, अंजना मडावी की प्रमुक उपस्थिती में विरोध प्रदर्शन हुआ शिवसेना के महानगर प्रमुक किशोर कुमेरिया के नित्रत्व में, श्री गणेश टेकडी मंदिर सितावडी नागपूर में महापुजाव महा आर्तिकर, शिवसेना के बागे विदायकों को सद्बुद्धी देने की प्रात्ना की गए इस कार्यक्रम में शिवसेनिक सहित बड़ी संख्या में महिला आगाडी की महिला कार्य करता उपस थी थे स्वीटी सहगल, राजू शिरके, राजेश बांडेबुचे, बबलू दरोडे, निलेश सतिबावने, युवसेना जिलासचिव, धरजफंदी, शहर समनवयक निलेश तिघरे, आशिश बोकडे, निलेश सतिबावने, पापा बोरीकर, आशिश कुथे, श्रिकान खंडाले आशिश खडगी, शंकर बावने, आशिश बोरले, विक्की साबले, गौरव महाजन, सुरेश दूर्गे, दीपक शेंद्रे, सुरेश कदम, काकाजी सेवरिया, आशिश नाकाडे, रवी हर्गुडे, रमेश मोरे, राजेश बनोदे, अन्नाराव भांगे, सुधाकर कुम् सुधिया, सुधेव ढोके, राजेश रुईकर, रमेश मोरे, अमित निर्मले, शंकर बेलखोडे, प्रशान सुख सांडे, अभिजित डवरे, अफसार सिद्धिकी, हिमान्शु वागमारे, शुभम, श्रिवास, सहित, बड़ी संख्या में, शिवसेनिक, युवासेना, मह इला अगाडी रथा संपुर्ण शहर के शिव सेना पदाधिकारिव कार्यकरतागन उपस्तित्ते महात्मा गांधी अंतराश्रिय हिंदी विश्वे विद्याले में, अंतराश्रिय योग दिवस के अउसर पर योग सक्ताह के अंतरगर्द, छटे दीन महात्मा गांधी फ्यूजी गुरुजी सामाजी का आय अध्ययन केंद्र, एवं राश्रिय सेवा योजना के संयुक्त तत्वाधान में, सम्मिश्र पद्धती से गांधी के चिंतन में योग विशय पर आयोजित विशिष्व विद्यापिट, वारणसी के प्रोफेसर राम प्रकाश द्विवेदी ने कहा कि महात्मा गांधी ने एकादश, वरत और अश्टांग योग के सिध्धानतों का पाल प्रोफेसर द्विवेदी ने योग की महत्ता को प्रतिपादित करते हुए कहा कि महात्मा गांधी का जीवन दर्शन योग से प्रभावित रहा है, उन्होंने सत्य, अहिंसा, सत्याग्रह, अपरिग्रह, ब्रह्मचर्य, आदिवरत अपने जीवन में उतारे है, वे हर स्प्रातना करते हैं, अर्थात उनकी दिन्चर्याम ने योग और अध्यात्म का एहम स्थान है, अध्यक्षिय उद्वोधन में प्रतिकुलपति प्रोफेसर चंद्रकार रागित ने कहा कि योग प्राणयाम को महत्मा गांधी ने जीवन का अधार बनाया, एकादश्वरत का पालन करते हुए, उन्होंने आश्रम में कर्म सिध्धान्त को लागू किया था। अध्यक्ष गजानन इंग्रे, संस्थापक अध्यक्ष कंखर एवं सभी संचारक पदाधिकारों के आदेशानुसार, राष्ट्रे अध्यक्ष कमला महता के अधिकार, एवं मार्कदर्शन में नवनियुक्त राष्ट्रिय सहंव यवस्थापक राम प्रसात राम बोले का पुश्पगुच एवं बैच लगा कर सतकार किया गया। एवं नवन्युक्त नाकपुर जिला अध्यक्ष रोशन निम्बूल करका पुश्पगुच देकर स्वागत किया गया। प्रतिशत के उपर आए अथर्व विलास मान कर कस्तूरी विवेक मेने आदि विद्यार्थियों का सतकार राश्ट्रे पदाधिकारी डॉक्टर कमला मुहता रामप्रसाद राम बोले ओंप्रकाश गौतम नंकिशोर व्यास के हस्ते किया गया हिंगना तालुका के मेधावी छात्रों को संत गामाजी महाराज शिक्षन संस्था और जिला परिशत सदस्या दिनेश बंग ने पूर्वमंत्री रमेश चंद्र बंग और पुलिस उपाध्यक्षन नाकपुर ग्रामिन पुजा गायकवाड के अध्यक्षता में सम्मानिक किय हिंगना तालुका के 27 माध्यमिक विद्यालेयो और 11 जुनियर कॉलेजों के सैकडो मेधावी छात्रों को हिंगना में ग्रीन वेल वेट लॉन में संत गामाजी महाराज शिक्षन संस्था और राइपुष जिला परिशत सरकल के जिला परिशत सदस्य दिनेश बंग द्वार है तो कड़ी महनत के अलावा कोई विकल्प नहीं है छात्रगर्ण ग्रैजुएशन के पहले साल सही प्रशासनिक सेवा आदिसरकारी एवं प्राइवेट संस्थाओं की तयारी शुरू कर दे और खुब महनत करे पुली सुपाध्यक्ष पुजा गायकवार ने हिंगना में में धावी चात्र सम्मान समारों में चात्रों का मार्दशन करते हुए कहा कि इसमें कोई शक नहीं कि कड़ी महनत करने पर आपको शत प्रतिशत सफलता मिलेगी आजादी के अमरूत महुत्सव के अंतरगत 27 जून 2022 को मंडल रेल प्रभंदक कार्याले दक्षिन पूर्व मध्यरेलवे नाकपूर मंडल के प्रांगन में बकीन चंद्र चैटर जी की 184 वी वर्षगाड पनाई गई जीवी जफताप तथा सभी कर्मचारियों ने बकीन चंद्र चैटर जी के छाय चित्र पर माल्यार पन कर श्रद्धा सुमन अर्पित किये इस अवसर पर डॉक्टर अंशुमन मिश्रा, वायवियर चौबे, अधिती दूबे तथा अन्य अधिकारी एवं कर्मचारी गण बड़ी संख्या में उपस्तित थे डॉक्टर अंशुमन मिश्रा के मार्ग दर्शन में राजिंद्र सिंग्ठाकूर ने कारेक्रम का संचालन किया महत्मा गांधी आंतराश्ट्रिय हिंदी विश्वा विद्यले में योग सप्ताह के पाचवे दिन गांधी एवं शांती अध्ययन विभाग द्वारा श्री भागवत गिता में योग दर्शन की व्यापकता और संपूर्णता विशय पर ओनलाइन विशिष्ट व्याख्यान का आयोजन महादेवी वर्मा सभागार में किया गया कालक्रम में अध्यक्षिय उद्वोधन देते हुए चंद्रमोली फाउंडेशन वारानसी की सहसंस्थापक प्रख्यात संस्कूर्ट साध़क डॉक्टर लूसी केस ने कहा कि श्री भागवत गिता में बताया गया योग का मुल तत्व स्थीत प्रद्या है स्वयम साधना कर इसकी प्राप्ति की जा सकती है गिता में हमें योग दर्शन का व्यापक और समकूरनता का रास्ता दिखाती है इस अवसर पर कुलपती प्रोफेसर रजनीश कुमार शुकल ने संबोधित करते हुए कहा कि योग स्थीत प्रद्यता प्राप्त करता है यह कर्म कौशल भी है भगवत गिता में योग को लेकर एक वाक्यता दिखाई देती है भेत को समाप्त कर जोणने का उपकरम ही योग है इस अवसर पर कुलपती प्रोफेसर शुकल ने संस्कुरुट साधक डॉक्टर लूसी गेस्ट का स्वागत प्रशस्ती पत्र प्रदान करके किया उन्होंने उनके लोकमंगल कार्य के लिए शुपकामनाय भी दी विशिष्ठ अतिथी योग विशेशग्य डॉक्टर जितेंद्र कुमार राय ने कहा कि धर्मदर्शन एक सनातन परंपरा है और इसमें योगदर्शन एक महत्व पुरुन तत्व है भगवत गिता में ज्यान, कर्म और भक्ती योग बताये गए है राश्रसंत तुकडोजी महराज नागपूर विद्यापिट कुलगुरु डॉक्टर सुभाष चौधरी से युवक कॉंग्रेस और NSUI के पदाधिकारियों ने मुलाकात कर हिंदी विभाग द्वारा वहापर विद्यार्थियों के साथ बरती गई लापरवाही उनके आरेसी पर लगाई गई रोग और परिक्षा विभाग में MKCL द्वारा की जा रही गडबड़ी के खिलाफ शिकायत दर्श की और कहा कि विद्यार्थियों को विद्यापिट न्याई नहीं दिला पा रहा है हिंदी विभाग की लतावर्मा और मंजु साहु नामक दो छात्राओ को हिंदी विभाग प्रमुग मनोच पांड़े के द्वारा प्रताडित किया जाना और उनसे बार बार पैसो की मांग करके उनके आरेसी के लिए परिशान करने की बात कुलगुरु के समक्ष रखी गई इस पर कुलगुरु ने भरोसा दिलाया कि किसी भी विद्यार्थी का नुकसान नहीं होगा और आगे भी विद्यापिट सभी विद्यार्थियों को पूरी तरह से मदद करेगा। कुलगुरु ने परिक्षा के रिजल्ट में हो रही देरी पर भी अपनी बात रखी और कहा कि नए नियम के तहट कुछ ग्रेड में अंतर होने की वज़े से रिजल्ट आने में विलम हो रहा है जिस पर विद्यापिट और परिक्षा विभाग काम कर रहा है और जल्द ही महिने के अन तक सभी कोर्स के रिजल्ट आ जाएंगे श्रीमती तुलसी देवी रामरतन सारडा प्रगती भवन सूर्य नगर के प्रथम सालगिरा के उपलक्ष में प्रगती भवन सभागरों में रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया शास्किय अमेडिकल कॉलेज ब्लड बैंक के सहयोग से आयोजित इस कैम में 58 लोगों ने रक्तदान किया इसमें प्रशन सिन्याबाद ये रही कि रक्तदाताओं में महिलाओ की संख्या 35 थी और 8 दंपती थे सभी दंपतियों का पौधा दे कर स्वागत किया गया सभी रक्तदाताओं को ब्लड बैंक की और से सर्टिफिकेट प्रदान किये गए जो दो साल के लिए वैद है कैम का उदगाटन अनीशा शर्मा ने किया वे मिस इंडिया टॉप थी एवं मिस यूनिवर्स में टॉप फाइव रह चुकी है गौरव की बात ये है कि शर्मा मंडल की सदस्य अभिलाशा शर्मा की सुपुत्री है मंडल अध्यक्षा निकिता बागडी ने अपने स्वागत भाशन में ब्लड डोनेशन के महत्व पर प्रकाश जाला बवन अध्यक्षा सरला सोमानी ने मुख्या अतिती अनिशा शर्मा का स्वागत किया मेडिकल कॉलेज बलड बैंक के डॉक्टर गौरव बागडे का स्वागत भवन सचिव मदुसारडा द्वारा किया गया मेडिकल कॉलेज टीम में किशोर धर्माले, महिमा शिंदे, नितिन बेलसरे, अनमोल फाटे, उमेश उर्पुडे ने सहयोग दिया संस्था की ओर से सभी टीम मेंबर्स का स्वागत किया गया ओरन सिटी फोटोग्राफर्स क्लब दवारा वीश्व छाय चित्रन दिवस के अउसर पर हर साल की तरह इस साल भी छाय चित्र स्परधा का आयोजन किया गया विगत 25 वर्षों से निरंतन यह आयजन होता रहा है, साथी स्परधा में प्राप्त छाय चित्रों का प्रदर्शन भी होता रहा है इस वर्ष यह स्परधा ओनलाइन आयोजित की जा रही है, एवं चुनिन्दा छाय चित्रों का प्रदर्शन भी किया जाएगा छाय चित्रकारों के लिए wildlife and nature, festival and events and street या विशय रखे गए थे इस परधा के पोस्टर का वीमोचन विठोबा इंडस्ट्रेस प्राइवेड लिमिटेट के कार्तिक शेंडे के गणेश अकैडमी के गणेश काट कोजवार संयोज़क डॉक्टर मातरिश्व व्यास के हस्ते संपन्न हुआ इस अवसर पर प्रदीप निकम, महेश कालबांडे, रमाकान ज़ाडे, सुरेश पारलकर, चेतन जोशी एवं राजन गुपता उपस्ति थे